साक्षी मैम, ये भी कहा जा रहा है कि आप राजनीति कर रही है। आज भी कुछ कांग्रेस के नेता आपको मिले, दीपेंद्र हुड्डा अभी हमने तस्वीर दिखाई, प्रियंका गांधी वाड्रा अभी आप आपसे मिलकर आ रही है। आ, क्या ये लड़ाई जो है कहीं ना कहीं wrestlers बनाम बृजभूषण सिंह के के बजाय अब बन गई है कांग्रेस बनाम भाजपा, कितना सही है ये?
नहीं नहीं, ये बिल्कुल ही सरासर गलत है। देखो आ, ज- आ, अभी जो प्रियंका जी हैं और दीपेंद्र जी हैं वो हमारे घर आए मिलने, तो हम किसी को मना नहीं कर सकते कि आप आ, क्यों आ, आ रहे हो। वो उनका पर्सनल वो है। हमारे प्रोटेस्ट पे भी बहुत सारे नेता आए हमें सपोर्ट करने। आज हम दुखी हैं, अगर हमें कोई सपोर्ट करने आ रहा है तो इसमें प्रॉब्लम क्या है?
तो कल कोई अगर भाजपा का नेता आ जाए, प्रधानमंत्री आपको फोन करें, तो आप उनसे भी मिलेंगी?
सर दरवाजे खुले हैं, आज मेरे घर में आए हैं प्रियंका जी, अ, दीपेंद्र जी मेरे घर आए हैं, मेरे दरवाजे खुले थे। और कल कोई भाजपा का नेता होगा वो भी अगर सपोर्ट के लिए आएगा तो दरवाजे खुले हैं सर।
ये जो कहा जा रहा है कि आप शायद हरियाणा sakshi malik चुनाव लड़ेंगी हरियाणा से कांग्रेस टिकट पर, क्या ये अफवाह है? ये बिल्कुल गलत है?
नहीं नहीं सर, अभी ऐसा कोई अ, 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 डिसीजन, अ, ऐसा फैसला हमने लिया नहीं है। और अ, अभी जो मेरे साथ कल हुआ है मैं उसी अ, के अभी दुख में हूँ और इसको निकलने के लिए मुझे थोड़ा टाइम चाहिए, तो अ, अभी के लिए ऐसा कोई डिसीजन मैंने लिया नहीं है।
पर आप रूल आउट नहीं कर रही है कि हो सकता है अगले साल चुनाव है हरियाणा में, आप चुनाव लड़ सकती हैं या बृजभूषण सिंह को टक्कर दे सकती हैं?
अ, देखो अभी के लिए नहीं बता सकती, लेकिन आगे आने वाले फ्यूचर में क्या पता क्या करना पड़ जाए, लेकिन हाल फिलहाल मैं मना ही कर रही हूँ।
यह भी कहा जा रहा है साक्षी जी कि आप और अन्य रेसलर जो हैं वो चाहते थे डायरेक्ट एंट्री इनटू ओलंपिक्स, आप क्वालिफायर्स नहीं करना चाहती थी, ये भी मामला उठा और एक क्वालिफायर में आप खुद हारी थी। क्या क्या ये भी प्रचार है कि आप लोग जितने भी wrestlers प्रदर्शन कर रहे थे वो चाहते थे direct entry into Olympics without trials?
मैं मैं आपको एक बात बता दूं, जब मेरा ओलंपिक के लिए क्वालिफाई मैं हो रहा था तो अ, अ, बृजभूषण ने दूसरी कंट्री में मेरी ट्रायल कराई थी क्वालिफिकेशन से चार दिन पहले। और आप ये बातें अ, अब वो बोल रहा है कि हम बिना ट्रायल्स के जाना चाहते हैं। कोई उससे क्वेश्चन पूछ के देखे कि मैं इंडिया में फर्स्ट आके गई थी, सिलेक्शन ट्रायल्स में मैं फर्स्ट आई थी, और दूसरे कंट्री में जाके अ, जिस लड़की को मैंने इंडिया में हराया उससे मेरी ट्रायल्स कराई जा रही है, किस रीजन? और उसका रीजन एक बार आप उनसे अगर उस, इस, इस क्वेश्चन का आंसर अगर ले लोगे तो मैं मान जाऊंगी। और ना ही मैं आज तक बिना ट्रायल्स के कोई भी कंपटीशन में खेली हूँ, और ना ही कभी, अभी तो मैंने क्विट ही कर दिया है, लेकिन मैं अपनी कर, रेसलिंग की करियर लाइफ में मैंने आज तक बिना ट्रायल्स के कोई भी इंटरनेशनल टूर्नामेंट नहीं खेला, ना ही मैं गई।
जी।
सबसे बड़ा मुद्दा अभी भी सेक्सुअल हैरेसमेंट का है। Brij Bhushan Sharan Singh के खिलाफ, एक एमपी के खिलाफ, एक सांसद के खिलाफ आपने बड़े गंभीर आरोप लगाए थे। क्या आप उन आरोपों पर अभी भी बरकरार है? क्या वाकई इस तरह के सेक्सुअल हैरेसमेंट के चार्जेस के प्रमाण आप पूरी तरह से देने के लिए तैयार है? क्या आप समझती है जिन्होंने ये एविडेंस दिया है पुलिस के सामने, क्या अब वो कार्रवाई चलेगी या आप डरती हैं अब वो अब तो जब वो चुनाव एक तरह से जीत गए हैं, अब वो चार्जेस का क्या होगा?
आ, सर ये बताओ आप, जब दोबारा से उसी का ही बंदा फेडरेशन में आ रहा है तो मुझे तो ये लग रहा है जो लड़कियों ने एफआईआर करा रखी है वो ही पीछे हट जाएंगी। बेचारी 20-22 साल की लड़कियां हैं, करियर उनका पूरा अभी आगे के लिए बचा हुआ है, तो वो अपने करियर को रिस्क पे नहीं लेंगी, वो उनको डरा धमका के उनको भी पीछे कर लेगा। तो और लड़कियां आने की बात कहाँ से हुई? और आ, मुझे अभी भी ये जवाब देते हुए और आपको एक, आपने जो एक क्वेश्चन पूछा ना, मुझे बड़ा दुख हुआ कि अभी भी आपको लगता है कि आ, मतलब हमारी लड़ाई झूठी थी या ये जो आ, इस पे आरोप लगे हैं ये झूठे थे?
नहीं, मैं साक्षी जी, मैंने पहले दिन से कहा है कि between an MP and Olympic wrestlers my heart will always be with Olympic wrestlers. आप, मैं इतना ही आपसे पूछना चाहता हूं, क्या आपको विश्वास है कि दिल्ली पुलिस अब कार्रवाई कर पाएगी, आपको न्याय दे पाएगी? क्या जिन लड़कियों ने एफआईआर फाइल किया है वो उस पर अमल रहेगी ताकि आपको न्याय मिले सबूतों पर? आखिर में ये कोर्ट को निर्णय लेना है कि Brij Bhushan Singh वाकई आ, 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 बेकसूर है या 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 दोषी है, ये तो कोर्ट तय करेगा।
कल Brij Bhushan का बिजनेस पार्टनर जब से प्रेसिडेंट बना है, मैं एक भी लड़की की गारंटी नहीं ले रही हूं, क्योंकि वो दोबारा से उसके हाथ में पावर है, वो लड़कियों को डराएगा, धमकाएगा। एक को तो जो केस जिसने किया है उसको डोप में फंसा दिया है, बजरंग ने भी वीडियो डाली थी एक्सपायरी डेट की, वो डोपिंग किट लेके जाते हैं और आ, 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 जबरदस्ती डोपिंग लेके जाते हैं, जबकि ऑफ सीजन चल रहा है अभी। उस जो जिस लड़की ने केस किया होता उसको भी फंसा दिया है कि ये डोप पॉजिटिव है। तो धीरे धीरे करके वो लड़कियों को के रीच आउट कर रहा है और उनको तोड़ रहा है। तो एक बेचारी मध्य परिवार से आती है, वो कब तक सरवाइव कर पाएंगी? अगर प्रेसिडेंट कल महिला बनी होती ना, मैं आपको और लड़कियां और और लड़कियां आते हुए दिखाती।